प्यारे दोस्तों नमस्कार, आज की इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, दो बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। 250 से भी अधिक पदों पर राज्य सरकार ने दी भर्ती के लिए मंजूरी और MBBS की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए राहत भरी खबरें। यह प्रक्रिया इसी साल से होगी लागू। तो दोस्तों इनसे जुड़ी खबरें की संपूर्ण जानकारी के लिए आप वीडियो को अंत तक देखते रहें। मैं लाइन बाय लाइन करके आपको दोनों जो बातें हैं, दोनों जानकारी है आपको देने वाला हूँ दोस्तों। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे यही कहूँगा कि यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के यह वीडियो। दोस्तों MBBS की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। निजी कॉलेजों में जो 450 सीटें हैं उनमें से एक सौ बयानवे की जो सालाना फीस पचास हज़ार करने के लिए जो है केंद्र सरकार ने दी है आदेश। तो केंद्र से पत्र आया है, स्टेट कोटे की बयालीस दशमलव पाँच सीटों की फीस सरकारी के बराबर करने के निर्देश है। तो प्रदेश में जो है MBBS कॉलेज की सीटें चार सौ पचास है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं बालाजी रायपुर में एक सौ पचास, सिम्स रायपुर, शंकराचार्य भिलाई, इन तीनों मिलाकर के जो है चार सौ पचास सीटें हैं। अब जिसमें से इसको स्टेट कोटा चौंसठ चौंसठ चौंसठ, तो इस प्रकार से एक सौ बयानवे सीटें हैं। और इन सीटों के लिए अब जो है ज़्यादा फीस मनमानी ढंग से वसूल नहीं कर पाएंगे, इसके लिए सालाना पचास हज़ार रुपये फीस होगी। तो जो MBBS की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि ज़्यादा फीस की वजह से वो तैयारी नहीं कर पाते हैं, तो अब पचास हज़ार सालाना के साथ वह MBBS की तैयारी कर पाएंगे। इस प्रकार जो है आ, नेशनल मेडिकल कमीशन ने इस आशय से जो है राज्य सरकार को आदेश भेजे हैं, जिससे छत्तीसगढ़ के चिकित्सा शिक्षा संचालक ने सभी निजी कॉलेजों को जो है आदेश को भेज दिया गया है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी साल सात मार्च को जन औषधि दिवस पर कहा था कि निजी मेडिकल कॉलेजों में आधी सीटों पर सरकारी मेडिकल कॉलेजों के अनुसार ही फीस ली जाएगी। तो एन एम सी को यह पत्र इसी सिलसिले में आया है और प्रदेश के तीन मेडिकल कॉलेजों में यह सुविधा मिलने से नीट क्वालिफाइड उन छात्रों का भला होगा जो ज़्यादा फीस के कारण MBBS की पढ़ाई नहीं कर पाते थे। तो इस प्रकार से दोस्तों जो MBBS की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ा खुशखबरी है, क्योंकि एक सौ बयानवे सीट में जो है पचास हज़ार रुपये में जो है आप प्राइवेट कॉलेज में भी पढ़ाई कर पाएंगे। तो प्राइवेट कॉलेज की भी जो सीटें हैं गवर्नमेंट के अनुसार पचास हज़ार सीट दे करके आप MBBS की तैयारी कर पाएंगे। तो इस प्रकार इस खुशखबरी के साथ इस वीडियो को आगे अब दूसरे जानकारी को कि हम बात करते हैं।
अब देखिए दोस्तों, जो फॉरेस्ट गार्ड के दो सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती को मिली मंजूरी, फिजिकल सितंबर से होगा, फिर लिखित परीक्षा होगी, एक पद के लिए होंगे 560 दावेदार। तो इसमें जो है एक एक लाख तिरसठ हज़ार कैंडिडेट जो है आवेदन जमा किए हैं और जो है सितंबर से इसके लिए आ, पेपर जो है चालू हो जाएगी। तो दो चरणों में होगी परीक्षा। विभाग के अफसरों के अनुसार भर्ती दो चरणों में होगी। सितंबर में होने वाले पहले चरण में फिजिकल टेस्ट होगा। इसके तहत दौड़, लंबी कूद समेत अन्य टेस्ट ली जाएगी। रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, जगदलपुर, कांकेर, सरगुजा में फिजिकल टेस्ट होगा। इसमें जो पात्र होने वाले उम्मीदवार को लिखित परीक्षा के लिए अवसर दिया जाएगा और लिखित परीक्षा जो है व्यापम के द्वारा होगा। इसके लिए जल्द ही प्रस्ताव व्यापम को भेज दिया जाएगा। तो 15 गुना अभ्यर्थी देंगे लिखित टेस्ट। भर्ती के तहत फिजिकल टेस्ट 100 नंबर का होगा। इसमें दौड़, लंबी कूद, गोला फेंक होगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के रिजल्ट के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। लिस्ट में विज्ञापित पदों की संख्या से अधिकतम जो है पंद्रह गुना को ही लिखित परीक्षा में शामिल होने का अवसर मिलेगा। इस प्रकार दो सौ इक्यानवे पदों के लिए चार हज़ार तीन सौ पैंसठ जो अभ्यर्थी हैं वे लिखित परीक्षा देंगी। उसके बाद फिजिकल टेस्ट में समान न्यूनतम अंक पाने वाले अभ्यर्थी को अगले चरण के लिए पात्र होंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों दो सौ इक्यानवे पदों पर जल्द से जल्द जो है नया नोटिफिकेशन आएगा। सितंबर से जो है इसकी प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएंगी। तो एक जो है इसमें 560 दावेदार होंगे, एक पद के लिए 560 दावेदार है। तो वन विभाग के छः सर्कल के लिए एक साथ पदों पर इस प्रकार से भर्ती निकाली गई है। तो दोस्तों इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नए वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं जल्द ही। जय हिंद, जय भारत।